Cross sectional studies, field studies का आपको बताया। Cross Sectional Studies ये होती हैं, ये एक ऑब्जर्वेशनल रिसर्च है जिसमें आप within the framework of cross cultural psychology में क्रॉस सेक्शनल स्टडी ये होती है कि आप जिन दो तीन चार कल्चर्स को स्टडी करते हैं उन सब में से सैंपल उठाते हैं और उस सैंपल का जो डाटा है उसे एनालाइज करते हैं जो एक ही टाइम में लिया जाता है। अगर मैंने आपको जिक्र किया पैंतालीस मुल्कों में हमने ये किया, तो एक ही टाइम में घाना में, नाइजीरिया में, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, न्यूजीलैंड में, अमेरिका में, चेकोस्लोवाकिया में रिसर्चर्स की टीम्स थी जो इसको इकट्ठा कर रही थी। इसमें एक्सपेरिमेंट नहीं इन्वॉल्व होते। ये क्रॉस सेक्शनल का मतलब ये है कि आपने वो हर मुल्क में से एक सेक्शंस उठाए, उनके ऊपर वही डाटा, वही सवाल पूछे, उसको इकट्ठा किया और फिर आपने मुल्क वाइज उनको सॉर्ट किया, ऑर्गेनाइज किया, फिर देखा कि मुल्कों में क्या एक जैसी चीज़ें हैं और क्या डिफरेंस है। इनको ऑब्जर्व करते हैं वेरिएबल्स को, इनको कुछ चेंज नहीं करते, मैनिपुलेट नहीं करते। मैनिपुलेशन ये होती है कि आप किसी को एक ख़ास दवाई देते हैं, ख़ास रोशनी में रखते हैं, टेम्परेचर में रखते हैं, उनको कोई माहौल फराहम करते हैं, उनसे कोई बात ऐसी करते हैं जिससे आप उनके बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं। Cross Sectional Studies में मैनिपुलेशन नहीं होती। इसमें बहुत से लोगों से एक ही single point in time data इकट्ठा किया जाता है। तो ये एक ही टाइम में आप देख रहे हैं कि ग्रीन, ब्लू, पर्पल तीन सैंपल्स हैं। उसका एक मकसद होता है कि कोई चीज़ कितना हो रही है, प्रेवलेंस कितना है किसी आउटकम का। कोई भी चीज़ हो सकती है, वो कोई बीमारी भी हो सकती है, वो कोई खौफनाक बात भी हो सकती है, वो कोई अच्छी बात भी हो सकती है। आ, कितनी औरतें जॉब करती हैं, कितनी औरतें टीचिंग में जॉब करती हैं पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, नेपाल में, न्यूजीलैंड में, ऑस्ट्रेलिया में। तो आप मुख्तलिफ कल्चर्स को उससे कंपेयर कर रहे हैं। तो Cross Sectional Study अगर आपके लिए बेहतरीन चॉइस है, अगर आप प्रेवलेंस यानी कितनी हद तक कोई चीज़ हो रही है उसको देखना चाहें तो ये बेहतरीन चॉइस है। Cross Sectional Studies जो है सस्ती भी होती हैं, टाइम भी कम लगता है। जैसे मैंने कहा एक ही वक्त में है ना, तो तीन लोग इधर, तीन लोग उधर, चार लोग उधर, पांच लोग उधर, और मतलब ये दो की एक एक बंदा भी। हमने एक स्टडी की थी जुवेनाइल डिलिंक्वेंट्स पे पंजाब यूनिवर्सिटी में, पीएचडी का प्रोजेक्ट था कि ये जो जेलों में छोटी उम्र के कैदी होते हैं और मुजरिम होते हैं, छोटी उम्र के मुजरिम जिन्हें जुवेनाइल डिलिंक्वेंट कहते हैं, इनकी लाइफ स्टोरीज़ क्या हैं, इनके माँ बाप ने इन्हें कितनी तरबियत दी, क्या हालात हैं जिनमें ये मुजरिम बने और इनके आइडियाज़ क्या हैं जुर्म के बारे में, दोबारा करेंगे क्या उसको वो बुरी चीज़ समझते हैं। तो किसी ने कहा कि, कि आप लाहौर की दो जेल ले लेंगे, मुल्तान भी लें, पेशावर भी लें। तो हमने कोशिश की कि हम पेशावर और अडियाला, लाहौर के दो जेल और मुल्तान का लें। तो अब ये एक बंदे के बस का काम नहीं है, तो फिर दो तीन लोग उन जगहों से डाटा इकट्ठा कर लेते हैं, तो चीपर भी है और टाइम भी कम लगता है।
और और रिसर्च मेथड्स के मुकाबले में। इसके ज़रिए आप ऐसी करेक्टरिस्टिक, ऐसे पहलुओं और ऐसी चीज़ों को डिस्क्राइब कर सकते हैं जो किसी कम्युनिटी में पाई जाती हैं, किसी मुआशरे में पाई जाती हैं और मुख्तलिफ़ कल्चर्स में पाई जाती हैं। Cross Cultural Psychology में Cross Sectional Studies जो है वो बहुत सारी करेक्टरिस्टिक्स को देखने का मौका देती हैं साइकोलॉजिस्ट को, जैसे एज, इनकम, जेंडर वगैरह। ये इसलिए भी होता है कि जो आजकल हालात हैं उनको देखने के लिए पॉपुलेशन में मुख्तलिफ़ कल्चर्स में जो लोग हैं उनके दरमियान जो कोई करेक्टरिस्टिक्स हैं वो चल रही हैं, जैसे तालीम है या लॉ अबाइडिंग बिहेवियर है, एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन की एक्शन है, तो वो आप बहुत से कल्चर्स में स्टडी कर सकते हैं। तो ये आपको वो इन्फॉर्मेशन देता है जो आजकल हमारे आबादी में, हमारे लोगों में, हमारी पूरी जितनी मुल्क में लोग हैं, किसी के किसी भी मुल्क में, किसी भी कल्चर में, उनके यहाँ जो आजकल गुजर रही है उसके लिए क्रॉस सेक्शनल बहुत मुनासिब है।